मैंने में अमंजे नाजम बात करेंगे एक फार्मा कंपनी के बारे में जिसने काफी अच्छा मल्टी बैगर रिटन्स भी दिया है और बीच में लेने का भी मौका बना था और कंपनी के फाइनिचल रिजल्स भी आए है प्लस साडेचसो पसंट का डिविडन्ट भी डिकलेर किया अगर आपके पास ओलेडी है तो मेरे इसाब से होल्ड़ी करना चाहिए तिल रेकॉर्ड डेट और रेकॉर्ड डेट डेट डवेंबर में ही है तो काफी अच्छा डिविडन्ट दिया और साडेचसो ये फेस वैल्यू के उपर होता है तो आप देख सकते हैं 2 रुपे का फेस वैलू है 13 रुपे का डिविडेंट बनता है मार्किड कैप 8700 करोड का है और ये कमपनी है अजंता फारमा लिमिटेड और अगर आप लाश्ट टेनियास का भी चार्ट देखेंगे तो काफी गुना इसने रिटन्स दिया है 1005 के उपर इसकी क्लोजिंग थी और अगर आपके पाद अल्लेडी है तो मेरे इसाब से होल्डी करिएगा तो आप यहाँ पर इसली देख सकते हैं डिविडन्ट एवरी एर कमपनी अच्छा दे रही है और बोनस की बात करेंगे तो 2013 में बोनस शैस दिये तो इसका मैं लेटर आपको दिखाता हूँ ताकि आपको भी आइडिया आ सकें तो यह आप देख सकते हैं लेटर मेंने बीएसी की साइट से निकाला है 650% का लगबग 13 रुपे का डिविडन्ट कमपनी ने डिकलेर किया और काफी लोगों ने इस स्टॉक को भी ले रखा है तो अगर आपके पास है या लेना भी चाहते हैं तो 18 नयमबर 2019 रेकोर्ड डेट है इसके पहले आपको 3-4 दिन पहले लेने पड़ेंगे अगर आपको एलिजिबल रहना है और कमपनी 20 तारिक या उसके बाद जो है आपको डिविडन्ट पे करना चालू कर देगी दो दिन बाद मिंज अगर आज से अगर देखा जाए तो 15 दिन ही बचे टोटल डिविडन्ट के लिए तो इसका मैं फाइनेंचल डिजल्स भी आपको दिखाता हूँ ताकि आपको भी आइडिया आ सके तो यह आप देख सकते हैं यह मैंने लेटर निकाला है फाइनेंचल डिजल्स का इनका टर्न ओवर देखेंगे 655 करोड का रहा उससे पहले कौटर में जून के 619 और लाज 2018 में 559 तो उस हिसाब से जिस हिसाब से रेवन्यू बड़ा उस हिसाब से थोड़े एक्सेंसीज भी बड़े तो नेट प्रॉफिट देखेंगे तो 116 का है लाज कोटर में 114 और 2018 में 125 जो की नतीजे अच्छे ही आए हैं इतने भी बुरे नहीं है क्योंकि रेवन्यू ग्रो करते आ रहा है तो अगर आपके पास है तो मेरे इसाब से होल्डी करना चाहिए और लंबा नजरिया रखना चाहिए और डिविडन का भी फाइदा जो है एवरी टैम लेना चाहिए तो आज इसी के बारे में बोलना था वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा चले ठैंक्यू